हाय गाइस, सबसे पहले सभी को दिवाली की, गोवर्धन की और देवज की हार्दिक शुभकामनाएं। एंड I hope कि आप सभी लोगों ने दिवाली बहुत अच्छे से मनाई होगी एंड सभी कुछ अच्छा चल रहा होगा। एंड आप लोगों से मैं बोलूँगा कि यार जो भी खाना है, जो भी खाना है एक्स वाई जेड कुछ भी खाओ, बट आ, कुछ ऐसा मत खाना कि जिससे आपकी सेहत ख़राब हो जाए और वर्कआउट में या आपका जो भी ट्रांसफॉर्मेशन चल रहा है उसमें कोई प्रॉब्लम आए। सो, कुछ भी खाओ but stay fit. Okay guys, so last video में मैंने बोला था कि मैं आपको बताऊंगा कि Gluten क्या होता है। एक्चुअली मैंने वीडियो जो बनाया था उस पर था कि कुछ कार्डियो एक्सरसाइज बताई थी, कुछ डाइट बताई थी और कुछ ऐसी डाइट बताई थी जो आपको अवॉइड करनी है। तो उसमें से एक था कि आपको Gluten Free Diet लेनी है, मीन्स Gluten को अवॉइड करना है जिसमें भी Gluten होता है। सो बेसिकली इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि Gluten होता क्या है। सो गाइज, Gluten एक प्रोटीन होता है and it is hard to chew, means आप इसको चबा नहीं सकते अगर केवल Gluten की बात करें। और ये किस किस में होता है, जैसे आपकी जो भी जो आटा होता है, जैसे मैदे का आटा हो गया या गेहूं का आटा हो गया, जो ग्रेन्स के जो आटे होते हैं उसमें होता है। सो ये होता क्या है, कैसे दिखता है, एक तरह का एक लचीला पदार्थ होता है। तो अगर आपको देखना है कि Gluten बेसिकली मीन्स Gluten कैसा दिखता है, तो उसके लिए आपको आ, जो आपका आटा होता है या मैदा मैदे का आटा लेते हो आप, मैदे के आटा को वाटर में वॉश करो। आप आप वॉश करते जाओगे तो धीरे धीरे एक डार्क सा, मतलब हल्का डार्क मीन्स जैसे वाइट कलर का आटा है तो उससे थोड़ा सा कलर उसका डार्क होगा। तो धीरे धीरे एक लास्ट में जो चीज़ बचती है वो बचेगा, एक मतलब इलास्टिसिटी टाइप की होगी। तो वो जो प्रोडक्ट होगा, जो सॉरी जो वो सब्सटेंस जो बचेगा तो वो क्या होगा, वो आपका Gluten होता है। So gluten basically gliadin and glutenin से बना होता है, एक प्रोटीन होता है। बट ये बॉडी के लिए सही नहीं होता है, मीन्स हार्ड टू चीव होता है, स्लो डाइजेस्ट होता है, डाइजेस्ट नहीं हो पाता है। कई लोगों को बहुत सारे इससे इशू भी हो जाते हैं। और Gluten बहुत सारी चीज़ों में पाया जाता है, ऐसा नहीं है कि केवल जो ग्रेन से बना हो, जो आटा हो उन्हीं में होता है। बहुत सारी ऐसी चीज़ों में भी Gluten होता है, लाइक आपकी आइसक्रीम हो गई, सोया चंक्स हो गए, और बाहर की बहुत सारी फूड फूड होते हैं, जैसे केक वगैरह में भी Gluten होता है। तो बहुत सारी चीज़ों में Gluten होता है, इसीलिए लोग बोलते हैं Gluten Free Diet लो, क्योंकि Gluten से बहुत से लोगों को इशू हो जाते हैं, मतलब वो डाइजेस्ट नहीं कर पाते हैं, उनको बहुत सारी प्रॉब्लम होने लग जाती हैं। सो Gluten के मैं बता देता हूँ कि उससे क्या इशू क्या होते हैं और मतलब क्या मतलब आपको सिम्टम कैसे पता चलेगा कि Gluten के इशू हैं, Gluten की वजह से जो इशू है वो Gluten की वजह से है। तो मैं आपको बता देता हूँ उसके सिम्टम्स क्या होते हैं। सो गाइज, Gluten से होता क्या है, एक तो आपके स्टमक में क्रैम्प्स आने लग जाते हैं कि मीन्स जैसे आप जैसे क्रैम्प्स मतलब खिंचाव होता है एकदम से, और डायरिया का इशू हो जाता है, स्किन पे रैशेस हो जाते हैं, और कई लोगों को तो आ, मतलब फटीग फील करते हैं, ब्लोटेड फील करते हैं, मतलब ऐसा लगता है वॉमिट हो जाएगी, मतलब कुछ अगर जो Gluten वाली कोई चीज़ खाई है, तो ये सारी चीज़ें हो जाती हैं। ये सिम्टम है कि अगर आपको आ, मतलब इससे कोई प्रॉब्लम हुई है, मीन्स Gluten से आपको कुछ प्रॉब्लम हुई है, तो ये उसके सिम्टम है। कुछ लोगों को सेलियाक नामक डिजीज़ हो जाती है और वेट बहुत से लोगों का एकदम से सडन वेट ड्रॉप हो जाता है और इन सब के चलते कभी कभी डिप्रेशन भी हो जाता है कि बहुत सारी ऐसे जब हार्मोन चेंज हो जाते हैं और डिप्रेशन का भी इशू हो जाता है। ये सारे सिम्टम्स हैं जो Gluten से हो जाता है, इसीलिए बोलते हैं हमें हमेशा Gluten Free Diet लेनी है। सो गाइस, और बहुत सारे ऐसे प्रोटीन होते हैं जिसमें ये लिखा होता है कि Gluten प्रोटीन, और बहुत सारे Supplements में भी ये लिखा होता है कि Gluten फ्री, Gluten फ्री, इसीलिए Gluten फ्री लिखा होता है ताकि आपको ये सारी प्रॉब्लम, ये सारे इश्यूज ना हो। तो हमेशा भी जितनी कंपनियां हैं जो ये सारे जो एडिबल प्रोडक्ट बनाती हैं वो कोशिश करती हैं कि Gluten फ्री हो, बट हंड्रेड परसेंट Gluten फ्री कुछ भी नहीं होता है, क्योंकि Gluten जैसा मैंने बताया आपको ये एक इलास्टिसिटी की तरह होती है। अगर Gluten फ्री हो जाएगी, इलास्टिसिटी बिल्कुल नहीं रहेगी, तो कोई प्रोडक्ट बन ही नहीं पाएगा। तो हंड्रेड परसेंट कुछ भी Gluten फ्री नहीं होता है, बट ये है कि हाँ, हम Gluten फ्री प्रोडक्ट लेते हैं तो उसमें कम Gluten होता है, तो थोड़ा अवॉइड कर सकते हैं। मतलब अगर हम Gluten Free Diet अवॉइड करेंगे तो इन सब चीज़ों से बच सकते हैं, इन सब प्रॉब्लम से बच सकते हैं। आई होप गाइज आपको पता चला हो कि क्या Gluten क्या होता है, Gluten दिखता कैसा है, Gluten से इशू क्या होते हैं। सो होप गाइज आपको पता चला हो और नेक्स्ट टाइम आप ध्यान रखेंगे जो भी मैदे वाली चीज़ें हैं, आटे वाली ऐसी चीज़ें हैं, वो कम करेंगे और Gluten फ्री प्रोडक्ट आप परचेज करोगे, Gluten फ्री प्रोडक्ट ही आप लोगे। सो होप गाइज आपको वीडियो से कुछ सीखने को मिला हो, आपको कुछ पता चला हो, तो गाइज वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन जरूर प्रेस कर देना। And thank you guys, thank you, bye bye and take care.